नमस्ते सदा वत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं बड़े ही इम्पॉर्टेंट विषय की, और वो इम्पॉर्टेंट विषय ये है कि हमारे देश में एक वैचारिक द्वंद्व चल रहा है, दूसरा हमारे देश की संप्रभुता का द्वंद्व चल रहा है। संप्रभुता से मतलब ये है कि भारत कैसे चलेगा, संप्रभुता किसके हाथ में होगी, क्या भारत के संविधान से भारत चलेगा, क्या भारत के कानूनों से भारत चलेगा, या किसी सांप्रदायिक विचार से भारत चलेगा। दूसरा, सदैव से एक वैचारिक युद्ध चलता ही है, ये कोई आज नई बात नहीं है, युगों युगों से हर देश में एक वैचारिक युद्ध चलता है। जो जीत जाता है वो लंबे समय तक देश पर राज्य करता है, और जो उस वैचारिक युद्ध में हार जाता है वो शांति से या तो बैठ जाता है या फिर उसकी आने वाली पीढ़ियां अफसोस जाहिर करती हैं, या आने वाली पीढ़ियां इस योग्य नहीं बचती कि वो बहुत कुछ कर सकें। फिर कोई राणा प्रताप पैदा होता है, कोई शिवाजी महाराज पैदा होता है, और तब कहीं पेशवाओं का युग आता है, और ऐसे समय में देश उठकर दोबारा खड़ा होता है। लंबा संघर्ष करने के बाद वैचारिक युद्ध में जिस समय वो जीत जाता है, कुछ समय तक वो चलता है। यही कारण है कि सतयुग की आयु बहुत छोटी होती है, लेकिन कलयुग की आयु बहुत बड़ी होती है, ऐसा भारतीय ग्रंथों में लिखा गया है। अब दो जजेस ने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जो वेकेशनल बेंच थी उस पर एक अभियुक्त जिसको सांप्रदायिक उन्माद फैलाने का आरोपी बताया गया, एफआईआर दर्ज की गई, सारे देश में एफआईआर दर्ज की गई। बंगाल जैसे प्रदेश में लुकआउट नोटिस जारी कर दिया गया, और लुकआउट नोटिस जारी करने के बाद कहीं से भी उठाकर लाया जाए, कैसे भी उठाकर लाया जाए, भगोड़ा घोषित कर लिया जाए, कभी कहीं रेड कॉर्नर नोटिस जारी कर दिया जाए, ये सब कुछ प्रदेशों में विभिन्न प्रकार की सरकारें कर रही हैं। उसका कारण एफआईआर का दर्ज होना है, और इन एफआईआरों को पूरा करने के लिए या उनकी कार्रवाई को आगे बढ़ाने के लिए अभियुक्त का गिरफ्तार होना आवश्यक है। ऐसी प्रक्रिया चल रही है। लेकिन दो जजेस के पास जब सुप्रीम कोर्ट में अभियुक्त गई और अभियुक्त ने सुप्रीम कोर्ट में ये कहा कि हमें हमारे सारे केसेस क्लब कर दिए जाएं और वहाँ पर हम मुकदमा लड़ना चाहते हैं, सारे केस क्लब कर दिए जाएं एक जगह पर, क्योंकि एक ही आरोप के लिए बहुत सारी एफआईआर दर्ज हुई हैं, बहुत सारे इन्वेस्टिगेशन होंगे और बहुत सारे ट्रायल चलेंगे, जो कि ठीक नहीं है। इसलिए चूंकि आरोप एक ही है और बारंबार अलग अलग प्रदेशों में अलग अलग तरह से, अलग अलग थानों में अलग अलग तरह से दर्ज किया गया है, इसलिए सबको क्लब कर दिया जाए। गई तो वो अच्छे के लिए थी। सुप्रीम कोर्ट ने उनकी पिटीशन को डिसमिस कर दिया।
लेकिन डिसमिस करने के साथ कहा कि आप you are free to go to the high court, high court में जाने के लिए आप स्वतंत्र हैं। हाई कोर्ट में जाने से मतलब ये ऑर्डर करने से पहले या सलाह देने से पहले अभियुक्त को जो लताड़ लगाई है सुप्रीम कोर्ट ने, उससे देश का एक पार्टिकुलर ग्रुप बहुत सेटिस्फाई हो गया, बहुत खुश हो गया। उन्होंने कहा कि जो हम कह रहे थे देश भर में, उसको सुप्रीम कोर्ट ने कहीं ना कहीं पीछे बैकडोर से ही सही वेरीफाई कर दिया, यानी कि जो आरोप लगाए जा रहे थे वो ठीक थे और जो कृत्य भी किए गए, जो हत्याएं देश में की गई, वो हत्याओं का दोषी भी अभियुक्त को ही बनाया गया। ऐसी परिस्थिति में अब सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ कोई बोलता है तो कंटेम्प्ट का बहुत सारा झगड़ा रहता है। वकील बोलते हैं तो प्रैक्टिस उनको सुप्रीम कोर्ट में ही करनी है, लोअर के जजेस बोलते हैं तो उनके प्रमोशन का मामला भी है, और सुप्रीम कोर्ट सरकार बोलती है तो सुप्रीम कोर्ट की इंटीग्रिटी का भी मामला है। सुप्रीम कोर्ट की जो इंस्टीट्यूशन का मेंटेनेंस है वो भी सरकार का ही काम है, क्योंकि देश में आफ्टर ऑल जो सरकार बैठती है देश के सारे इंस्टीट्यूशन, भले ही वो इंस्टीट्यूशन अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दे, वो स्वतंत्र देश की तरह अपने आप को घोषित कर दे, संविधान में लिखी हुई प्रक्रिया को भी न माने, संविधान में लिखी हुई प्रक्रिया के ऊपर बड़ी बेंचों के जजमेंट आकर ये कह दिया जाए कि ये ऐसा नहीं किया जा सकता, फिर भी उन संस्थाओं को भी सुरक्षित रखना, उन संस्थाओं को मेंटेन रखने का काम भी सरकारों का ही होता है। इसलिए आफ्टर ऑल सरकार ही, अगर इंस्टीट्यूशन पर कोई हमला होता है तो भी सरकार के ऊपर हमला माना जाता है, भले ही इंस्टीट्यूशन अपने आप को सरकार से परे माने और ये कहे कि हम तो स्वतंत्र हैं और हम इतने स्वतंत्र हैं कि भारत के बाहर भी जाकर अमेरिका में स्टेटमेंट दे सकते हैं, तमाम तरह की यूनिवर्सिटियों में जाकर ये स्टेटमेंट दिया जा सकता है कि भारत की जुडिशरी इंडिपेंडेंट है। कितनी इंडिपेंडेंट है पता नहीं, वो क्या संविधान से भी परे है इंडिपेंडेंट या फिर संविधान के अंदर ही इंडिपेंडेंट है। अगर वो इतनी इंडिपेंडेंट है तो उसकी सुरक्षा की जिम्मेवारी सरकारों के ऊपर कितनी है, उसकी सैलरी की जिम्मेवारी भारत की संचय निधि पर क्यों है? वो इतनी स्वतंत्र है कि उसके ऑर्डर का इंप्लीमेंटेशन सरकारें करती हैं, कितनी स्वतंत्रता है? क्या उसकी स्वतंत्रता भारत की समृद्धता, भारत की अक्षुण्णता और भारत की संप्रभुता से परे है? क्या पूरे देश में हर एक इंस्टीट्यूशन की जिम्मेवारी नहीं बनती है कि वो भारत के संविधान का प्रोटेक्शन करे और भारत की संप्रभुता की रक्षा करे? अगर भारत की संप्रभुता की रक्षा करने के लिए भारत में कुछ इग्नोर भी करना पड़ता है तो क्या ये संवैधानिक नहीं है? ये बहुत सारे प्रश्न इस समय समाज में फैल रहे हैं। ये एक द्वंद्व भारत में चल रहा है। इस द्वंद्व के बीच में सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने जो टिप्पणी की कि तुम्हारी वजह से देश भर में आतंक मचा हुआ है, तुम्हारी वजह से उदयपुर की घटना हो गई, तुम्हारी वजह से बहुत कुछ हो गया, तुमने माफी मांगी लेकिन वो कंडीशनल थी, तुमको माफी अनकंडीशनल मांगनी चाहिए किसी चैनल पर जाकर और ब्ला ब्ला ब्ला, वो सब हमने देश भर ने सुना।
कौन बोलता? बोलने की हिम्मत ऑनरेबल जस्टिस SN Dhingra ने की, और वो Delhi हाई कोर्ट के जज थे। SN Dhingra ने जब बोला और उन्होंने कहा कि जो कोर्ट का बिजनेस नहीं है उस पर कोर्ट को कमेंट नहीं करना चाहिए, कोर्ट के सामने जो रिलीफ मांगी जाए, कोर्ट के सामने जो ग्राउंड दिए जाएं, उस रिलीफ को कानूनी दायरे में ध्यान में रखते हुए करना चाहिए। जस्टिस ढींगरा के बोलने के बाद बहुत सारे जजेस की हिम्मत पड़ गई, पुराने ब्यूरोक्रेट्स की हिम्मत पड़ गई, मिलिट्री के रिटायर्ड जनरल्स की हिम्मत पड़ गई, एयर मार्शल्स की हिम्मत पड़ गई, और उन्होंने एक सामूहिक 117 लोगों के सिग्नेचर करके ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के ऑनरेबल चीफ जस्टिस को एक पत्र लिखा। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को 170 सिग्नेटरीज ने पत्र लिखा। ये मोड तो अभी तक कम्युनिस्टों का रहा है, वो पत्र लिखकर कभी याकूब मेनन की फांसी को टलवाने की कोशिश करते रहे, वो पत्र लिखकर बहुत सारे इस तरह के काम करते रहे। ये कम्युनिस्ट या अर्बन नक्सल फिलॉसफी है। लेकिन इस बार ये दूसरे तरह से आया। दूसरे तरह से आया मतलब कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस के कमेंट या टिप्पणी के खिलाफ, क्या सुप्रीम कोर्ट के जजेस इतने सुप्रीम हैं कि उनकी टिप्पणी देश के संप्रभुता पर भी खतरा पैदा हो सकती है? क्या उनकी टिप्पणी ऐसी हो सकती है जो उनका बिजनेस ना हो, जो उनका काम ना हो, जिस पर रिलीफ ना मांगी गई हो, जो केस उनकी अदालत में ना चल रहा हो, जो उनकी अदालत में बहस का पॉइंट ना हो, उन पॉइंटों पर अदालत कमेंट कर दे। ऑनरेबल जस्टिस SN Dhingra के साथ साथ मुंबई हाई कोर्ट के former chief justice Kshitij Vyas, former Gujarat high court के जज SM Soni, former Rajasthan high court के जज RS Rathore, Prashant Agarwal और SN Dhingra सहित कई जजेस ने चिट्ठी लिखी। इसके अलावा IAS officers में RS Gopalan, S Krishna Kumar और जम्मू कश्मीर के former DGP SP Vaid, PC Dogra, lieutenant general VK Chaturvedi और एयर मार्शल AP Singh जैसे बहुत सारे लोगों ने, 117 लोगों ने ये ओपन चिट्ठी लिखी और उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के पास जो रिलीफ मांगने के लिए अभियुक्त गई थी, आरोपी गई थी, वो रिलीफ ये थी कि पूरे देश में उसके खिलाफ मुकदमे दाखिल हो गए हैं जिनको फेस करना उसकी सिक्योरिटी के लिए भी ठीक नहीं है और जिसको फेस भी नहीं किया जा सकता क्योंकि बहुत सारे मुकदमे फाइल हो गए हैं। उन सभी पुलिस स्टेशंस में हाजिर नहीं हुआ जा सकता, उन सभी पुलिस स्टेशन पुलिस IOs के सामने रिप्रेजेंटेशन नहीं किया जा सकता। इसलिए उनकी पिटीशन, उनकी जो उनके खिलाफ जो केसेस हैं उनको Delhi में शिफ्ट कर दिया जाए, पहली बात। और दूसरी बात ये हो जाए कि उन सभी केसेस को क्लब कर दिया जाए और कोई इन्वेस्टिगेटिंग टीम उसको इन्वेस्टिगेट करे, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर कर दे। सुप्रीम कोर्ट का काम भी यही है कि ऐसा कोई परिस्थिति कई राज्यों में एक ही मामले पर कई वाद दाखिल होते हैं तो फिर वो एक जगह शिफ्ट कर देता है, ये सुप्रीम कोर्ट का रोल है। अगर एक राज्य के अंदर कई जगह पर मुकदमे दाखिल होते हैं तो वो एक जगह पर शिफ्ट कर दे, किसी एक डिस्ट्रिक्ट में शिफ्ट कर दे, ऐसा हाई कोर्ट की पावर है। लेकिन कई हाई कोर्ट्स के, कई राज्यों के हाई कोर्ट्स के मातहत आने वाले पुलिस स्टेशंस या कई राज्यों में जब मुकदमा दाखिल होता है तो कोई एक हाई कोर्ट उस पर आदेश नहीं करता, उस पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट आदेश करता है। तो सुप्रीम कोर्ट ने जो कह दिया कि आप हाई कोर्ट जा सकते हैं, तो वो कितने हाई कोर्टों में, 25 से 26 हाई कोर्टों में, कितने हाई कोर्टों में वो जाएंगी और कितने हाई कोर्टों से रिलीफ मांगेंगी कि एक जगह क्लब कर दिया जाए। इसलिए ज्यूरिडिक्शन तो सुप्रीम कोर्ट का ही बनता है, ऐसा 5 जजों, ऐसा ये 117 सिग्नेटरीज ने कहा, जिसमें मैंने जैसे कहा कि हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस सरीके जजेस शामिल हैं। इसके अतिरिक्त इन लोगों ने एक बात और लिखी, उन्होंने कहा कि आर्टिकल 22, आर्टिकल 20 सब आर्टिकल 2 संविधान का, जो ये कहता है किसी भी व्यक्ति को मोर देन वंस ना ही प्रोसिक्यूट किया जा सकता है और ना ही कन्विक्ट किया जा सकता है। यानी कि संवैधानिक फंडामेंटल राइट है किसी का कि उसके खिलाफ एक से ज्यादा एक ही मामले के प्रोसिक्यूशन ना हो और एक ही मामले में एक से ज्यादा कन्विक्शन ना हो। अगर आर्टिकल 22 का प्रोटेक्शन करना सुप्रीम कोर्ट का कर्तव्य नहीं है तो किसका कर्तव्य है? सुप्रीम कोर्ट को चाहिए कि वो आर्टिकल 22, 20 सब आर्टिकल 2 का प्रोटेक्शन करे और उसका प्रोटेक्शन का अधिकार अभियुक्त को दे। और अभियुक्त को अगर ये अधिकार दिए बगैर जो उसका फंडामेंटल राइट है कि उसके खिलाफ एक मामले में एक प्रोसिक्यूशन हो और एक बार कन्विक्शन हो, जितना भी हो, और एक उसके ऊपर अभियोजन चले, तो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी ड्यूटीज जो उसको निभानी चाहिए थी उस ड्यूटी को निभाने की बजाय आर्टिकल 20 सब आर्टिकल 2 का प्रोटेक्शन अभियुक्त को देने की बजाय अभियुक्त को दुनिया भर की खरी खोटी सुना दी, जिससे सुप्रीम कोर्ट की जो पिटीशन थी उस पिटीशन का कोई लेना देना नहीं था। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जो पिटीशन थी कि उसके खिलाफ बहुत सारी एफआईआर हो गई हैं, उन एफआईआरों को एक जगह क्लब कर दिया जाए, उस इन्वेस्टिगेशन को एक जगह क्लब कर दिया जाए और किसी एक कोर्ट में उसकी सुनवाई कर दी जाए। इसके अतिरिक्त उस पिटीशन में कुछ भी नहीं था और जो पॉइंट था वो ये था कि एक ही मामला है और एक ही मामले में कई एक प्रोसिक्यूशन चल रहे हैं।
रिटायर्ड जजेस, रिटायर्ड IAS officers और रिटायर्ड एक्स सर्विसमैन्स का ये जो चिट्ठी है, ये अपने आप में एक कानून का प्रोटेक्शन करने की गुहार है। ऑनरेबल चीफ जस्टिस को उन्होंने चिट्ठी लिखी। हमें पहले भी मैंने कहा, इससे पहले भी ऑनरेबल चीफ जस्टिस को बहुत सारी चिट्ठियां लिखी जा चुकी हैं, लेकिन वो चिट्ठियां कभी याकूब मेमन को बचाने की होती थी तो कभी भारत में इंटॉलरेंस फैल रहा है इस बात की होती थी। इस बार वो चिट्ठी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के टिप्पणी पर सुप्रीम कोर्ट जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस या जजेस जिनके पास लॉर्डशिप कभी होती है, उनकी चिट्ठी पर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को क्या जवाब मिलेगा या क्या वो जवाब लिखेंगे या क्या उनको प्रत्युत्तर देंगे, ये तो भविष्य तय करेगा। लेकिन जजेस ने, एक्स सर्विसमैन ने, एक्स सिविल सर्वेंट ने अपनी चिट्ठी लिखकर देश को ये बताया है कि देश में प्रबुद्ध जनों को बहुत सारी चिंताएं हैं। अभियुक्त अगर दोषी है तो उसको जेल में डाला ही जाएगा, अभियुक्त दोषी है ट्रायल चलाने के बाद ही तय होगा, अभियुक्त दोषी है तो फिर <clears throat> उसको सजा मिलनी ही चाहिए, लेकिन ट्रायल से पहले ही अभियुक्त को दोषी ठहरा देना ये भारत की जुडिशल परंपरा का हिस्सा नहीं है, ये भारत में जुडिशल प्रेसिडेंट नहीं है। ऐसी ही व्यवस्था सेक्शन 300 CrPC में भी दे रखी है, किसी भी व्यक्ति को एक से ज़्यादा बार कन्विक्शन नहीं किया जा सकता। मैं अगर भारतीय कानूनों की बात करूं तो आर्टिकल 20 सब आर्टिकल 2 तो फंडामेंटल राइट है, और इसके अलावा CrPC में भी इसी प्रकार के प्रावधान हैं कि एक से ज़्यादा अगर FIR हो जाती है किसी मामले में तो उनको मर्ज कर दिया जाता है और मर्ज करने के बाद उनकी एक सिंगल चार्जशीट लगाई जाती है। क्या होगा आगे, चीफ जस्टिस का क्या जवाब होगा, वो तो भविष्य तय करेगा। लेकिन जजेस ने चिट्ठी लिखी और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का ध्यान आकर्षण किया। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।